नमस्कार दोस्तों एक बार फिर स्वागत आपका रनफोर्ट एक लोचन पर दोस्तों काथी नहीं नहीं तरीके की वीडियो आपको दिखाई हैं लेकिन आज आज आपको एक सोलर पैनल की वीडियो दिखने वाला हूँ जो सोलर पैनल 588 है दोस्तों कहीं भी इतना बड़ा प बता Öz Давай कि एंपको बता दू यह जो पेनल यह नहीं तो आपको बता दूं की विगनल भत और एक ऐसे सोच्था हैंk पैनल है जो कम सूरज जो सूरे देपता हैं जो कम लाइट देगा तो तब भी ये बिजली बनाने का काम करेगा आखर इसके क्या क्वाल्टिया पूरी जानकार इस वीडियो देने वाला हूं कंपनी के डारेक्टर विजयसाद मेरे पास्मेन में उसे पूरी जानकारी इस कनवार से नवाड और सब् addition कर तेसे जिसद्रिके से पैडला आपकी कंपनी इतना बड़ा पैनर बनादिया ताव है कि कोई भी इतना बड़ा फैनल नहीं बनाती है आपकर इस पैनल के किया खास बात हूने वानी है जो धूर पैनल के कॉर्डिंग this सबसे जादा judgment पैनल था और सबसे ज़्यादा बड़ा पैनल भी कह सकते हैं यह 500 CW का है और आपने आप लोग आज तकल तो सब लोग गूगल पर देख लेते हैं और सब्सक्राइब लेते हैं लोग भी यूट्यूब पर देख रहे होंगे या फेश्वुक पर देख रहे होंगे तो इतना बड़ा प जतके यह यह जो अधेशना क्या होता है कैसे बहुत्यों तरफ से काम करता है और जितके इसे इफ कराद़ को अधर से कहा हैं जब इसकी मौंटिंव उन कराते हैं लग वग चार फुट चाही पे तो कुछ शन की जो रिज है वो फट जाती है गवारा वापस जाती है ओड़ तो पैनल एक साइड वाला है वो लगुमान के चलिए उपर से जन्रेशन कर रहा है यह 30% एनर्जी को इधर से और ले लेता है तो बोगता को 30% जन्रेशन प्लस हो जाता है अगर बाइफिशल पैनल लगाते हैं नमबर एक नमबर दो बात इसके अंदर जो मुकेश जी सेल है प्रियोग किया गया है तो तो मैं आपको बता दूं इसके अंदर जो सेल है यह आप देख रहे हैं यह 10 बीवी सेल है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस यह दस बसवार वाला सेल है और सबसे ज़्यादा एफिशेंट सेल है उसके साथ साथ एंटाइप सेल है एं एंटाइप मनलब नेगेटिव और पॉजिटिव यह एंटाइप यह टेक्नलोजी होती है आव सब दो में बताऊं तो ज्यादा एफिशेंट होती है ज्यादा बिजली बनाने वाली होती है और इसका डिग्रेशन रेट बहुत कम होता है यह ना कि माराव डिग्रेशन पचास साथ साल के लिए अप्टेंशन फरी होने वाले है तीस साल की कमपणी की वारंटी देती है असर जिस तरही के साब बोले थे हापकट पैनल अब क्या लोगों को संझाए यह उता है एक एक शेल पूरा होता है तो इस हापकार जिया तो इसका इधर ओगा एए एधर हो अजिए अजिए तो यह पर चीज का उधर नखा गया इस पैनल में के यह इंडिया का सभसे नंबर वन सभसे ज्यादा एफिशेंट पैनल मनने के लिए अच्छा सेल प्रियोग किया गया जो भी आज की डेट में लेट्श टेक्लोजी है वो इसमें प्रियोग की गई है तो आज की डेट में 13 पेशिएट पैनल मुगचजी 23 परियोग मतलब म यह वनी कि आज की डेट पर सब से ज्यादा बजली बनाने वाला पैनल है ज чисто बर्सात का मौसम है सर्दियों का मौसम है और घर्मियों का मौसम है अभी आगे बर्सात आने वाली है लोगों के मन में रहता पाना पासël से बातशा है और सर्दिय में करना उसा है कि आप सर्दियों और आपे 10 355 दिन अपका पैनल अब çalışकरे रहने वाला रहा है यह बहुत अजो अच्छा पैनल यहां बिल्कुल बजूदी नहीं है जा लोग को ते भी सोलर के और अपर डिपेंड है आप ऐसी किसी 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 वस्तिमे है एंशी कहीं रहते हैं जो इस तरीके से पैनल कापि बड़ा पैनल है अच्छे गर में क्या लोट चला सकता है देखे क्या होता है जिसे बड़े प्रोजेक्ट लगाने है हमें वह इतने बड़े पैनल लगा जाते हैं नॉर्मली भी आप चाहते है कोई आम उबोग ता चाहता है दो बैटरी का इनवर्टर है मुझे चोविस वोल्ट का एक पैनल ले लो मेरा बज़ट अब ज्यादा नही करने अभी क्या भी लोट चलाना है तो लगबग चार पंखे लगातार चला सकते हैं आपका यह मुझे रात को चलाना है लोट और मेरे बज़ट है कि एक ही पैनल ले लेना है तो फिलाला पैसा किजिए एक से दो पंखे दिन में चला लीजिए और दो पंखे की जो एनर्ज अपना काम चलाने के लिए और बागी धीरे धीरे पैनल बढ़ाके जादा लोट भी से चला सकते हैं आपका जैसे डी सी पंखा चलाना है कूलर चलाना है एक नॉर्मल सौपकी पर है वो चार है जी मझे तो सस्ता सा पैनल में जाए तो उसकी दसजार पास्सों कीमत है उससे अपना पंखाय कुलर चला सकते हैं डी सी वाला बिन बिन गठरी के लिए दिन बहर में दिन के टायम में अब रुचांगा लगा लेगे अब रुचा सिर्ण पर चुविस बड़क टाना चैनल को इसे जब लगाना थी टो काल प्वाट पांच कुलो वार्ट तीन किलोवाट यह पैनल चलते हैं तो इन उन वड़े प्रजेक्ट में लगा सकते हैं ज़ह दो बैटरी का इंवर्टर वहां से सुरुवात कर सकते हैं असिन जिसकी लाइग क्या होई लाइग कि ती साल ते कमपनी वारंटी देती है और यह कम से और बचास साथ साल चलनेवाला है कम से कम की कर दो इसमें खराब होने वाली को चीज नहीं आजी यह जो फोटो वोल्टिक सहल फोटो से बनावाला से इसके अंडर कोई मसी नहीं नहीं है कि कोई पिष्ठा नहीं उसमें घ्चाव जाएगा यह कोई चीजे इसकी खताव हो जाएगी जनेटर नहीं है यह जितो तो सिधा बोल्ट बनाने वाली चीजे सीधा समने जिसमें बढ़ती है सीधा बोल्ट बनाता जंगसन से आफेज देता है तो इसमें खराब होने वाला कुछ है नहीं आसानी से खराब नहीं होते हैं और ब्रेकेज की बात करूं तो टेमपर्ड इसमें गिलास लगा है ऐलो यह अलोग निमका है बहुत मजबूत फ्रेम बनाया गया है अब कोई इत्फाकन कोई आप जानके तोड़ना चाहे या कोई इस प्रकार का एक्सिरेंट हो जाए कोई बहुत ज्यादा साइकलोन आ जाए आन्धी तूफान बहुत बढ़ा जाए उस पेर वे लिगर जाए तो एक अलग है अन्या तर नॉर्मल वे में कम से कम 50-60 साल के लिए अप टेंशन फिरी हो जाते है एक बार इंवेस्टमेंट करके जी जी साल इसकी वारंटी है असर इसे खरीद कहां से सकते हैं तो अपना पांसो सीवाट पैनल डाल देंगे पांसो सीवाट सोलर पैनल वहां सिधा इसकी है आप फोरी प्तिकों से सीथा आप याइग आप सिधा पती। कर सकते हैं और झापको नंबर देतों है कंपनी के जए सेल्ग में जएर उन से आप करके सीथा पर्चेज करके हैं तो इसे परचेज कर सकते हैं तुब क्राइब शुर्म में चपन कम होता है तुब यजी बढ़ते जा रहे हैं लेकिन अभी आपको रेट को रेट बिलने वाला है चालीस रुपेश वाट प्लस डिएसटी में यह पैनल मिलने वाला प्लिटी परसेंट लग जाएगी एक अवराल रेट की बात करें अप्लिटी जी समीट कि देगा तो लगवग शबी सप्लाइब कर सकते हैं एक तो दिलर डिशुटर से हमारे और जिस दिलर डिशुटर नहीं है और अवर गाइख सप्ला है और है आप अवार ला चाहते हैं तो इकोवार साइट आप kry सकते हैं या सब्सक्राइब कर सकते हैं और डियलिवरी Нался dотрasबों से तो मैक्सिमम आप मान के चलिए कि 30 रुपे का एक बार टास्पोर्ट का चार्ज होता है एक पैनल की वेट की बात करेंगे तो लगभग लगभग हम मान लेते हैं तो लगभग लगभग हजार से बारे सो रुपे में आप पूरी इंडिया में कहीं भी इस पैनल को मंगा सकते ह करने के लिए थेंक्यू मंगेज जी आपका भी और समय यूज को धन्यवाद तो दोस्तों सर ने पूरी जानकारी पैनल के वारे में दे दी है अगर किसी भाई को पैनल खरीबना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कंपनी के नंबर में डाल दूँ आप महां पर जाकर किसी भी तरह की जानकारी ले सकते हैं दो तो नई ने तरह की वीडियो में आपके लिए लाता रहता हूं मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लेना तागे मैं कोई भी वीडियो डालूं तो आपके पास में जल सल पहुंच सगे